नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं rajasthan gk के हाथ से लिखे हुए नोट्स, जिनका हम अध्ययन करेंगे और जो कंप्लीट rajasthan gk का सिलेबस है वह कंप्लीट हम आपको कराएंगे। रोज आपको एक या दो वीडियो मिल जाएगा जिसके द्वारा rajasthan gk का जो सिलेबस है वह कंप्लीट हम करेंगे। यूट्यूब के इतिहास में पहली बार दोस्तों rajasthan gk के हाथ से लिखे हुए नोट्स से पढ़ाई आपको करने को मिलेगी और बहुत ही अच्छे तरीके से बड़ी मेहनत से नोट्स तैयार किए गए हैं और जो महत्वपूर्ण बात है वो आपको मैं वीडियो में बताता रहूँगा, तो वीडियो का आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखते रहें। तो शुरू करते हैं दोस्तों, आज का जो अपना टॉपिक है वह है दोस्तों राजस्थान का सामान्य परिचय, स्थिति, आकार और भौतिक स्वरूप। तो इनके बारे में हम आज ही पढ़ेंगे, इनसे शुरुआत करते हैं। और रोज़ दोस्तों एक एक वीडियो आपको मिल जाएगा जिससे कंप्लीट rajasthan gk का सिलेबस आपका होगा। हाल ही में दोस्तों राजस्थान में Rajasthan Police के पाँच हज़ार पदों की वैकेंसी आई हुई है, पटवारी की चार हज़ार दो सौ सात पदों पर आई हुई है। वहीं दोस्तों हाईकोर्ट की भर्ती आई हुई है और REET और ग्राम सेवक की भर्ती भी जल्द ही आने वाली है। तो आपको किसी प्रकार की कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। rajasthan gk का जो कंप्लीट सिलेबस है मैं आपको यहाँ पर kalamstudy पर करवाऊंगा। उसके लिए दोस्तों आपको करना होगा वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना होगा। तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे जितने भी rajasthan gk की वीडियो आए वो कंप्लीट उसका नोटिफिकेशन आप तक ही पहुंच सके। तो अब शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। तो बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। तो राजस्थान का जो सामान्य परिचय है उसके बारे में पढ़ लेते हैं। दोस्तों नोट्स हैं, हाथ से लिखे हुए हैं, तो आपको थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा होगा, मैं बोल रहा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, प्राचीन काल में राजस्थान अनेक अलग अलग देशी इकाइयों में सम्मिलित रूप था। इन इकाइयों को दोस्तों अलग अलग नामों से जाना जाता था। ये देशी इकाइयां दोस्तों राजपूतों के अधीन थी, अतः कालांतर में इसे राजपूताना कहा जाने लगा। तो राजस्थान का जो सबसे पहले नाम था वह था दोस्तों राजपूताना। तो ये आप नोट कर लीजिए। अर्थात इस भूभाग पर राजपूतों के सार्वभौमिक सत्ता होने के कारण शायद अंग्रेजों ने इसे राजपूताना कहा था। तो राजपूताना दोस्तों सर्वप्रथम यह किसने कहा, तो इसके बारे में आगे देखते हैं। तो ये कहा था दोस्तों जॉर्ज थॉमस ने। जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं, इसलिए आपको किसी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो जॉर्ज थॉमस ने सर्वप्रथम 1800 ईस्वी में इस क्षेत्र को राजपूताना नाम दिया, अर्थात इस शब्द का प्रयोग ही किया। तो ये पूछ लिया जाए कि जॉर्ज थॉमस ने राजपूताना शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया, तो ये दोस्तों 1800 ईस्वी में किया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो आप नोट करते जाएं साथ साथ। नेक्स्ट है, जो है दोस्तों कर्नल जेम्स टोड के बारे में, जिसने राजस्थान का इतिहास लिखा था। कर्नल जेम्स टोड ने सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में उसने एक पुस्तक प्रकाशित की थी। उस पुस्तक का नाम बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये भी आप नोट कर लीजिए। पुस्तक का नाम है दोस्तों the annals and antiquities of Rajasthan. इसमें सबसे पहले राजस्थान शब्द का प्रयोग किया गया था, यानी अठारह से पहले राजस्थान को राजपूताना ही कहा जाता था और अठारह में सबसे पहले कर्नल जेम्स टोड ने इसे राजस्थान नाम दिया। दोस्तों कर्नल टोड ने इसे the central and western Rajput states of India भी कहा था। ये नाम भी किसने दिया था? कर्नल जेम्स टोड ने। दोस्तों यह नाम उनकी उपयुक्त पुस्तक का दूसरा नाम भी है, यानी जो उनकी पुस्तक the annals and antiquities of Rajasthan है उसका दूसरा नाम भी the central and western Rajput states of India कहते हैं। दोस्तों यह नाम उनकी उपयुक्त पुस्तक का दूसरा नाम है, आपको बता दिया। इसमें दोस्तों तीन शब्द राजस्थान, रजवाड़ा व रायथान शब्द का प्रयोग किया गया है। दोस्तों कर्नल टोड ने रजवाड़ा और जो रायथान शब्द का प्रयोग है वह अपनी पुस्तक में किया है, यह भी आप नोट कर लें, क्योंकि दोस्तों स्थानीय साहित्य एवं बोलचाल में राजाओं के निवास के प्रांत को रायथान कहते थे, अर्थात यह शब्द राजाओं या उनके राज्य के सूचक हैं। दोस्तों जो पुरानी बही है अपनी, उन पुरानी बहियों के अनुसार जो कि पुराने अभिलेख हैं, टोड ने उस राज्य को रजवाड़ा, रायथान व राजस्थान नाम से पुकारा था। अब देखते हैं अगली जानकारी। अगली जो जानकारी है वह है दोस्तों 26 जनवरी 1950 को भारत सरकार ने विधिवत एवं औपचारिक रूप से इस क्षेत्र को राजस्थान नाम से मान्यता प्रदान की थी। दोस्तों वाल्मीकि ने इस राज्य को मरुकांतर कहा था, तो पूछ लिया जाए कि मरुकांतर राजस्थान को किसने कहा था, तो मरुकांतर कहा था वाल्मीकि ने। अगला जो है वह है विक्रम संवत छह सौ बयासी में उत्कीर्ण सिरोही के जो बसंतगढ़ शिलालेख हैं उनमें इस भूभाग के लिए राजस्थानादित्य शब्द का बार प्रयोग ही प्रथम बार प्रयोग हुआ है। दोस्तों यह राजस्थान शब्द का प्राचीनतम प्रयोग है, यानी सबसे पहले विक्रम संवत छह सौ बयासी ईस्वी में बसंतगढ़ शिलालेख में राजस्थानादित्य शब्द का प्रयोग हुआ था। तो यह भी पूछा जा सकता है कि राजस्थानादित्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ था, तो ये दोस्तों बसंतगढ़ शिलालेख जो सिरोही में है वहां पर इसका प्रयोग किया गया है। अब आगे पढ़ते हैं राजस्थान की हम स्थिति के बारे में। तो राजस्थान की जो स्थिति है दोस्तों वह देख लीजिए। राजस्थान की भौगोलिक स्थिति तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से, ये जो तेईस के ऊपर लगा हुआ इसे हम बोलते हैं दोस्तों डिग्री, और आगे जो कोमा सा लगा हुआ तीन के ऊपर इसे मिनट बोलते हैं। यहाँ पर मैंने नोट भी कर रखा है, इसका मतलब डिग्री होता है और इसका मतलब उच्चारण में इसे मिनट बोलते हैं। तो राजस्थान के भौगोलिक स्थिति तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश तथा गुणोत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। यहाँ पर देख लेना, ये पूर्वी देशांतर है, पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। अर्थात दोस्तों राजस्थान का विस्तार इनके मध्य स्थित है। दोनों देशांतरों के मध्य लगभग नौ डिग्री का अंतर है, या एक्यूरेट पूछा जाए तो आठ डिग्री सत्रह मिनट का अंतर है। ये यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप ही नोट कर लें। अर्थात दोस्तों नौ डिग्री देशांतरों के मध्य राजस्थान फैला हुआ है। वहीं दोस्तों एक डिग्री देशांतर को पार करने में सूर्य को चार मिनट लगते हैं। वहीं दोस्तों जो अक्षांश है, अक्षांश में सात डिग्री नौ मिनट का अंतर है। इस प्रकार से दोस्तों राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी भाग में जो समय अंतर होता है वह छत्तीस मिनट का समय अंतर है। यह भी Rajasthan Police में पूछा जा सकता है। Rajasthan Police की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो राजस्थान का पूर्वी और पश्चिमी भाग है उसमें कितने कितना समय अंतर है, कितने मिनट का अंतर है। तो उसमें दोस्तों छत्तीस मिनट का अंतर है, क्योंकि नौ जो डिग्री है उसमें राजस्थान फैला हुआ है और एक डिग्री को क्रॉस करने में सूर्य को चार मिनट लगते हैं, तो ये छत्तीस समय अंतर हो गया। इसी कारण दोस्तों धौलपुर में सूर्य उदय सर्वप्रथम होता है। तो ये पूछ लिया जाए कि सर्वप्रथम या सबसे पहले राजस्थान में सूर्य उदय कहाँ पर होता है, तो यह धौलपुर में होता है। धौलपुर का सिलान गांव है जहाँ पर सबसे पहले सूर्योदय होता है, क्योंकि दोस्तों ये राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है और सबसे जो पश्चिमी जिला है वह है जैसलमेर। तो जैसलमेर में दोस्तों सबके बाद में या अंतिम में सूर्य उदय होता है, क्योंकि यह राजस्थान का सबसे पश्चिमी जिला है। धौलपुर के सिलान गांव में सर्वप्रथम सूर्योदय और सूर्यास्त होता है। दोस्तों जैसलमेर में सबके बाद में सूर्यास्त होता है। तो ये पूछ लिया जाए कि धौलपुर और जैसलमेर के मध्य सूर्य उदय होने में कितने समय का अंतर रहता है, तो उसमें दोस्तों छत्तीस मिनट का अंतर है होगा। अब बात करते हैं दोस्तों देशांतर के बारे में। यहाँ पर ऊपर मैंने आपको देशांतर और अक्षांश बताए, तो अब इसके बारे में देख लेते हैं कि देशांतर और अक्षांश क्या चीज़ है। तो देशांतर पढ़े दोस्तों, इससे पहले आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को लाइक जरूर करते रहें तथा सभी दोस्तों के साथ इसे अधिक से अधिक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर करते रहें, जिससे सभी दोस्तों तक ये जो हाथ से लिखे हुए इतनी मेहनत से तैयार किए हुए नोट्स हैं ये सभी तक ही पहुंच पाए। तो देशांतर क्या है दोस्तों? पृथ्वी के धरातल पर किन्हीं दो स्थानों के बीच पूर्व पश्चिम दिशा में पाई जाने वाली अंशात्मक दूरी को देशांतर कहते हैं। दोबारा रिपीट कर रहा हूं, पृथ्वी के धरातल पर किन्हीं दो स्थानों के बीच पूर्व पश्चिम दिशा में पाई जाने वाली जो अंशात्मक दूरी होती है उसे हम देशांतर कहते हैं। तो जो अंशात्मक आया है तो अंश किसे कहते हैं? तो अंश जो है वह दोस्तों देशांतर के 360 डिग्री अंश ही होते हैं। प्रमुख जो मध्याह्न रेखा है वह जीरो डिग्री की देशांतर रेखा है। वही देशांतर के दोस्तों 180 अंश इससे पूर्व की ओर, वहीं 180 अंश इसके पश्चिम की ओर होते हैं। दोस्तों उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची गई सीधी रेखा देशांतर रेखा कहलाती है। तो मैप में जो उत्तर से लेकर दक्षिण की ओर जो सीधी रेखा खींची जाती है उसे हम देशांतर रेखा कहते हैं। आगे देखिए अक्षांश, तो अक्षांश जो है वह दोस्तों विषुवत रेखा के समांतर खींची गई पूरब से पश्चिम की ओर, यानी विषुवत रेखा के जो समांतर होगी वह पूरब से पश्चिम की ओर होगी। तो पूरब से पश्चिम की ओर जो खींची गई तिरछी रेखाएं हैं वह अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। अब इसमें एक नया शब्द है विषुवत रेखा। तो ये विषुवत रेखा क्या चीज़ है इसके बारे में देखते हैं। तो नीचे दोस्तों मैंने लिख रखा है विषुवत रेखा। तो दोनों ध्रुव के ठीक बीचों बीच पृथ्वी के धरातल पर जो रेखा खींची जाती है उसे दोस्तों विषुवत रेखा कहते हैं। वहीं विषुवत वृत्त या विषुवत रेखा पृथ्वी के धरातल को दो समान भागों में बांट देती है। दोस्तों एक उत्तरी गोलार्ध और दूसरा दक्षिणी गोलार्ध कहलाता है। यह दोस्तों एक काल्पनिक रेखा होती है, विषुवत रेखा जो होती है वह काल्पनिक रेखा होती है, तो इसे हम भूमध्य रेखा भी कहते हैं। यह दोस्तों जीरो डिग्री होता है। कर्क रेखा है तो कर्क रेखा दोस्तों विषुवत रेखा के ऊपर से अर्थात उत्तरी गोलार्ध से तथा मकर रेखा भूमध्य रेखा के नीचे से अर्थात दक्षिणी गोलार्ध से निकलती है। तो दोबारा देख लो उसको, जो कर्क रेखा है वह दोस्तों विषुवत रेखा के ऊपर से और जो मकर रेखा है वह भूमध्य रेखा के नीचे से दक्षिणी गोलार्ध से होकर निकलती है। दोस्तों कर्क, मकर और भूमध्य रेखा सभी जो रेखाएं होती है वह अक्षांश रेखाएं होती हैं। आगे दिया गया है तेईस ही एक बटा दो डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, या इसे हम क्या बोले, वृक बोले, वृत्त बोले या कर्क रेखा जो होती है, एवं तेईस ही एक बटा दो डिग्री दक्षिणी अक्षांश वृत्त को मकर रेखा कहते हैं। ये जो सभी नाम हैं, जैसे कर्क हो गया, मकर हो गया, विषुवत रेखा हो गया, क्या सभी अक्षांश रेखाओं के विशेष नाम है। तो ये इन्हें अक्षांश रेखाएं भी हम सम्मिलित रूप से कह सकते हैं। अब बात करें दोस्तों अक्ष और ध्रुव, तो अक्ष और ध्रुव की बात आई तो उनके बारे में देख लेते हैं। तो पृथ्वी के परिभ्रमण में पृथ्वी के ठीक बीचों बीच जो स्थिर सरल रेखा मानी जाए जिस पर पृथ्वी घूमती रहती है उसे हम अक्ष कहते हैं। और अक्ष के उत्तरी सिरे को उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी सिरे को दक्षिणी ध्रुव कहा जाता है। दोस्तों पृथ्वी लट्टू की तरह है, घूमती रहती है। अब राजस्थान में कर्क रेखा जो गुजरती है वह कहाँ से कहाँ तक गुजरती है उसके बारे में देख लेते हैं। तो राजस्थान में कर्क रेखा के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो कर्क रेखा जो है वह राजस्थान के डूंगरपुर जिले की दक्षिणी सीमा के पास या उसको छूती हुई बांसवाड़ा जिले के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। तो कर्क रेखा राजस्थान में जो अपना डूंगरपुर जिला है, डूंगरपुर जिले के दक्षिणी सीमा को छूती हुई बांसवाड़ा जिले के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। दोस्तों ये बांसवाड़ा के कुशलगढ़ से गुजरती है। और राजस्थान में कर्क रेखा की लंबाई जो है वही मैंने यहाँ पर लिख रखी है दोस्तों कि पिचासी, छियासठ या छब्बीस किलोमीटर होती है। तो इसमें आप नोट कर लेना। तो बांसवाड़ा राजस्थान में कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट स्थित शहर है। वहीं दोस्तों श्री गंगानगर है, ये कर्क रेखा के सर्वाधिक दूर स्थित शहर है। तो ये भी आप नोट कर लें कि राजस्थान में कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट स्थित शहर कौन सा है, तो वह हो जाएगा बांसवाड़ा। और कर्क रेखा से सबसे अधिक दूरी पर स्थित शहर कौन सा है, तो वह है दोस्तों गंगानगर। और राजस्थान में कर्क रेखा वह दो डूंगरपुर और बांसवाड़ा अपने दो जिलों को टच करती हुई गुजरती है, डूंगरपुर को टच करती है और बांसवाड़ा के मध्य से गुजरती है। आगे बात करें दोस्तों कि जलवायु की दृष्टि से राज्य का अधिकांश जो भाग है वह उपोष्ण व शीतो शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। वहीं दोस्तों श्री गंगानगर में सूर्य की किरणों का जो तिरछापन है वह सर्वाधिक होता है और बांसवाड़ा में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी पड़ती है। इसका कारण क्या है? कर्क रेखा है। कर्क रेखा जहां से गुजरती है वहां पर सूर्य की रेखा सीधी पड़ती है और कर्क रेखा से जितनी दूरी पर चले जा, जाते जा, जाते हैं हम वहां पर दोस्तों सूर्य की जो किरणें हैं वह तिरछी पड़ने लग जाती हैं। तो श्री गंगानगर में सूर्य की किरणें का तिरछापन सर्वाधिक और बांसवाड़ा में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी पड़ती हैं। अब देखते देखते हैं राजस्थान की जो आकृति है उसके बारे में कोई क्वेश्चन आ जाए तो उसका आंसर आप कैसे देंगे। वीडियो को दोस्तों शेयर करते रहें। तो आकृति के बारे में पूछा गया है तो राजस्थान की आकृति है उसको हम दोस्तों विषम कोणीय चतुर्भुज के समान बताया गया है। इसके अलावा राजस्थान की आकृति को पतंगाकार भी बताया गया है। तो राजस्थान की आकृति के बारे में पूछ लिया जाए प्रश्न तो उसको हम कहेंगे विषम कोणीय चतुर्भुज के समान और पतंग के आकार के यानी पतंगाकार भी कहा गया है। राजस्थान की दोस्तों जो स्थिति है मैप में वो देखें तो राजस्थान भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है। राजस्थान कहाँ पर स्थित है? ये भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है। वहीं दोस्तों राजस्थान जो है वह क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है दोस्तों। एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग होने के बाद में, इससे पहले दोस्तों मध्य प्रदेश सबसे बड़ा था, उसके बाद में अभी वर्तमान में कौन बड़ा है? सबसे बड़ा जो राज्य है वह है राजस्थान है। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है पूछ लिया जाए तो राजस्थान का क्षेत्रफल जो है वह दोस्तों इसको आप शॉर्ट में याद कर लीजिए चौंतीस बाईस उनचालीस यानी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के कुल क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार प्रतिशत है। दोस्तों राजस्थान के बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से जो क्रम से बड़े राज्य हैं उनमें मध्य प्रदेश दो नंबर पर, महाराष्ट्र तीन पर, फिर उत्तर प्रदेश चार पर और आंध्र प्रदेश आदि का स्थान आता है। अभी दोस्तों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना भी अलग हो गए हैं, तो आंध्र प्रदेश भी छोटा हो गया है, तो इसको आप नोट मत कीजिए, तो नोट्स थोड़े के आप पहले के बनाए हुए हैं तो आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जो इसमें करेक्शन करना है वो मैं आपको साथ साथ में बताता रहूँगा। तो दोस्तों राजस्थान के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है, वहीं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश ये क्रमशः आते हैं। आगे देखें दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान की तुलना यदि विश्व के देशों से की जाए तो दोस्तों राजस्थान जो है वह श्रीलंका से पाँच गुना बड़ा है। तो अपना जो राजस्थान राज्य है वह श्रीलंका से पाँच गुना, वहीं जो चेकोस्लोविया है, स्लोवाकिया है, उससे तीन गुना बड़ा है और जापान के बराबर है। राजस्थान का क्षेत्रफल है वह जापान के बराबर है। इंग्लैंड से दुगुना है, दुगुने से भी बड़ा है, दुगुना है, दुगुने से अधिक है। वहीं इजराइल जो देश है उससे दोस्तों राजस्थान जो है वह सत्रह गुना बड़ा है। वहीं दोस्तों भौगोलिक दृष्टि से राजस्थान पूर्व में गंगा यमुना नदियों के मैदान और दक्षिण में मालवा के पठार, उत्तर एवं उत्तर पूर्व में सतलज व्यास नदियों के मैदान द्वारा घिरा हुआ है। दोस्तों पश्चिम में यह पाकिस्तान से घिरा हुआ है। तो ये थी राजस्थान के बारे में भौगोलिक जानकारी। अब राजस्थान का जो विस्तार है उसके बारे में देख लेते हैं। तो उत्तर से दक्षिण की ओर जो राज्य की लंबाई है उसके बारे में पूछा जाए तो उत्तर से दक्षिण की ओर जो लंबाई है वह 826 किलोमीटर है, जिसका विस्तार जो है वह श्री गंगानगर के कोणा गांव से लेकर दक्षिण में बांसवाड़ा के कुशलगढ़ तहसील के बोरकुंड गांव तक होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, यह भी आप नोट कर लीजिए। और अगला भी इंपॉर्टेंट है, पूर्व से पश्चिम तक जो राज्य की चौड़ाई है वह दोस्तों आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है, जिसका विस्तार जैसलमेर की सम तहसील के कटरा गांव से लेकर पूर्व में धौलपुर की राजाखेड़ा तहसील के सिलान गांव तक है। लंबाई और चौड़ाई में जो अंतर पूछा जाए तो ये अंतर हो गया दोस्तों तैंतालीस किलोमीटर का, यानी आठ सौ उनहत्तर से आप आठ सौ छब्बीस निकालेंगे तो तैंतालीस आएगा, तैंतालीस किलोमीटर का लंबाई और चौड़ाई में अंतर हो गया। अब राजस्थान की स्थलीय सीमा के बारे में हम बात करें तो राजस्थान की जो स्थलीय सीमा होगी वह होगी दोस्तों कुल स्थलीय सीमा जो है वह 5920 किलोमीटर लंबी है, जिसमें 1070 किलोमीटर यानी 18.07% ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, यानी जो पाकिस्तान से लगती है। वहीं 4850 किलोमीटर जो इक्यासी पॉइंट नौ तीन प्रतिशत है ये अंतर्राज्यीय सीमा रेखा है। दोस्तों राजस्थान की सीमा रेखा से लगने वाले राज्य एवं देश के बारे में हम चर्चा करें तो राजस्थान के जो उत्तर दिशा में देश लगता है, राज्य लगता है, वह पंजाब हो गया, उत्तर पूर्व में हरियाणा, पूर्व में उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूर्व व दक्षिण में मध्य प्रदेश, दक्षिण पश्चिम में गुजरात, पश्चिम में पाकिस्तान और उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान लगता है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का वीडियो। अगला वीडियो जल्द ही आपको चैनल पर मिल जाएगा, तो वीडियो को आप लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करते रहें और यूट्यूब इतिहास में हाथ से लिखे हुए नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, सिर्फ हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं।